Hi guys, सो मैंने जो ASSAM UNIVERSITY PG admission को लेके लास्ट वाला वीडियो बनाया था, जो कि मैंने लगभग एक महीना पहले बनाया था, तो उस वीडियो के कमेंट सेक्शन को मैंने आज सुबह को ही चेकआउट किया था। एंड वो वीडियो के कमेंट सेक्शन को चेकआउट करके मुझे ये समझ में आया कि आप सब बहुत वेट कर रहे थे और एक वीडियो का। वीडियो बनाने में थोड़ा टाइम तो लग गया है, लेकिन रीज़न ये है कि मैं भी इस बार आसाम यूनिवर्सिटी के केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में I hope that admission मिल जाएगा। अगर मिल जाए तो एडमिशन ले लूँगा केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में। तो उसके बाद मुझे भी जानना था पहले से कि क्या-क्या होने वाला है आगे जाके, जो प्रोसेस हो चुका है उसको लेके भी बात करेंगे वीडियो पे आज के, एंड जो प्रोसेस आगे आने वाला है उसी को लेके भी वीडियो में आज बात करेंगे, कंप्लीट बात करेंगे सब कुछ चीज़ें। उसके बाद भी अगर कोई भी आपका डाउट रह गया हो तो आप प्लीज़ मुझे एक बार INSTAGRAM पे, मेरे INSTAGRAM अकाउंट पे एक बार मैसेज कर देना, मैं उसी डाउट को उधर पे आपको सॉल्व करके दे दूंगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो पहले शुरू से शुरू करते हैं, मतलब अभी तक क्या-क्या हो चुका है वो पहले जान लेते हैं। तो अभी तक आप लोगों ने दो चीज़ें I hope कर लिया है। पहला है कि आपने फॉर्म फिलअप कर लिया है, साथ ही साथ पेमेंट भी कर दिया है, एंड और एक चीज़ वो है कि आपने अपना जो डिपार्टमेंट का जो ईमेल आईडी है उस ईमेल आईडी पे आपने शायद अपना जो फाइनल ग्रेड कार्ड है उसको भेज दिया है। जिन लोगों ने अभी तक नहीं भेजा है, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग भी एक बार जल्दी से भेज देना। आ, आज लास्ट डेट था, आज तीन बजे तक लास्ट डेट था, लेकिन अभी भी अगर कोई सेंड करता है then I hope that they will accept it. ठीक है, तो अभी तक अगर किसी ने अपना फाइनल ग्रेड कार्ड को सेंड नहीं किया है तो अपना जो फाइनल ग्रेड कार्ड है उसको अपने डिपार्टमेंट के, जिस डिपार्टमेंट में आपने अप्लाई किया है उस डिपार्टमेंट के ईमेल आईडी पे आप एक बार भेज दो। ठीक है, फाइनल ग्रेड कार्ड मतलब सिक्स सेमेस्टर खत्म होने के बाद जो आपका ऑल टुगेदर जो ग्रेड कार्ड निकलता है वो वाला। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट टॉपिक है डेट्स। तो देखिए यहाँ पे कुछ डेट्स दिया हुआ है, मैं एक बार समझा देता हूँ फिर से, आपको पता होगा लेकिन फिर भी एक बार मैं समझा देता हूँ। तो थर्टीएथ अगस्त यानी कल आपका last date of submission of online application है, यानी कल तक आप अपना जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है उसको कल तक आप मतलब भर सकते हो। जो भी फी पेमेंट है वो कल तक कर सकते हो, यानी कल रात बारह बजे से पहले आपको फॉर्म फिलअप करना चाहिए, उसके बाद जो पोर्टल है वो क्लोज हो जाएगा। ठीक है, छः सितंबर, छः सितंबर को आपका फर्स्ट MERIT LIST निकलेगा, यानी जो भी कैंडिडेट्स फर्स्ट MERIT LIST पे सिलेक्ट हो जाएंगे उनका नाम फर्स्ट MERIT LIST पे दिया जाएगा एंड वो पब्लिश होगा सिक्स सितंबर को। साथ ही साथ उसी दिन आपका सेकंड MERIT LIST में जो वेटिंग लिस्ट है, मतलब फर्स्ट MERIT LIST के बाद जो वेटिंग में रहेंगे वो भी उधर पे दे दिया जाएगा, यानी आप उसी से अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपका MERIT LIST में सेकंड MERIT LIST में नाम आएगा क्या, अगर सीट बचता है तो। ठीक है, उसके बाद सिक्स्थ से नाइन्थ तक आपका जो एडमिशन प्रोसेस है वो चलेगा for the first merit list student, मतलब फर्स्ट MERIT LIST में जिन लोगों का नाम आया है उनके लिए सिक्स्थ टू नाइन्थ यानी सेवेंटी टू आवर्स का एक टाइम दिया जाएगा, जिसके बीच में उनको जाके अपना जो एडमिशन फ़ी पेमेंट है वो जाके करना होगा, एक ही साथ करना होगा फ़ी पेमेंट। फॉर एग्जांपल किसी का अगर केमिस्ट्री में है, अगर उसका फीस ट्वेंटी थाउजेंड होता है तो उसको एक साथ ही ट्वेंटी थाउजेंड उधर पे भरना होगा ऑनलाइन मोड में। उसमें कोई भी offline submission of fee payment नहीं है, सब कुछ चीज़ें ऑनलाइन में होगा। उसके बाद डायरेक्टली उधर पे रिसिप्ट भी आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद 10 तारीख को आपका जो क्लास है वो स्टार्ट हो जाएगा। आ, मतलब जो भी स्टूडेंट्स फर्स्ट MERIT LIST में आए हैं उनको लेकर ही आपका जो क्लास है वो स्टार्ट हो जाएगा। किस दिन से? टेंथ सितंबर से। उसके बाद थर्टीन सितंबर को आपका सेकंड MERIT LIST निकलेगा, अगर कोई भी सीट बचता है तो। मतलब जब जब भी आप अप्लाई कर रहे होंगे, जिस भी डिपार्टमेंट में आपने अप्लाई किया है उसमें अगर कोई भी सीट बचता है तो फर्स्ट MERIT LIST के बाद तो आपका नाम सेकंड MERIT LIST पे आ सकता है। उसके बाद थर्टीन टू सिक्सटीन चलेगा सेकंड MERIT LIST के स्टूडेंट्स का एडमिशन, एंड उसके बाद अगर कोई भी सीट फर्दर बचता है तो वो सीट चला जाएगा स्पॉट एडमिशन के लिए, ठीक है। तो स्पॉट एडमिशन को लेकर लास्ट में बात करेंगे, कुछ स्पेशल चीज़ें हैं स्पॉट एडमिशन को लेके आपको ध्यान में रखना होगा, तो उसके लिए स्पॉट एडमिशन को लेके बात करेंगे। अभी आ, पहले बात कर लेते हैं बाकी सब चीज़ों को लेके, ठीक है। नेक्स्ट MERIT LIST, तो ये जो MERIT LIST है वो आपका पब्लिश होने वाला है कि कौन सा दिन? आपका सिक्स सितंबर में। ये जो MERIT LIST पब्लिश होगा ये बिल्कुल अभी जो पब्लिश होने वाला है ये बिल्कुल आपका CUET PG 2024 के मार्क्स के हिसाब से ये पब्लिश किया जाएगा। यानी आपने CUET PG 24 में कितना अटेम्प्ट किया है, कितना मार्क्स आपको मिला है, आपका स्कोर कार्ड में कितना मार्क्स है, उसी के बेसिस में आपके जो कंपिटिटर्स है यानी आपके जो क्लासमेट्स होने वाले हैं आगे जाके, उनके साथ आपका कितना मार्क्स का डिफरेंस आ रहा है, जो भी आ रहा है वो सब कुछ मिला के आपको प्योरली बेसिस करेगा, मतलब प्योरली वो CUET PG के बेसिस में वो लोग बनाएंगे MERIT LIST. अभी MERIT LIST में भी रैंकिंग का दो सिस्टम आता है। एक होता है कि किसी स्टूडेंट का अगर किसी दो स्टूडेंट का अगर MERIT LIST में अगर CUET PG में सेम मार्क होता है तो उनके बाद उसके बाद उनका जो डिग्री का फाइनल परसेंटेज है वो कंसीडर किया जाएगा, जिसका ज़्यादा है उसको आगे प्रायोरिटी दिया जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल किसी का अगर टेन मार्क्स है एंड किसी दूसरे इंसान का भी टेन मार्क्स है, अभी एक जगह इधर पे आ, आ चुका है, मतलब टाई हो गया, तो उसके बाद क्या देखेंगे, किसका डिग्री का परसेंटेज ज़्यादा है उसको ही फर्स्ट प्रायोरिटी दिया जाएगा, नीचे वाले को सेकंड प्रायोरिटी, ठीक है। नेक्स्ट आपका CUTOFF. तो देखिए इस बार जो CUTOFF होने वाला है वो बहुत सारी चीज़ों को, ये क्या बना दिया मैंने, मैंने खुद भी नहीं देखा, I am sorry for that, ये क्या उलट पलट रहा है, ठीक है। तो इस बार का जो CUTOFF है ना वो थोड़ा अलग सा रहेगा लास्ट ईयर के CUTOFF से, क्योंकि लास्ट ईयर में दो सब्जेक्ट थे, यानी आपको पहले तो मेन पेपर देना होता है, उसके बाद आपका कुछ क्वेश्चंस थे इंग्लिश से, ठीक है। लेकिन इस बार जो पेपर हुआ है वो बिल्कुल सिर्फ और सिर्फ आपका जो मेन पेपर है, मेन सब्जेक्ट है, उसी के बेसिस पे ही हुआ है। तो आप लोग प्लीज़ लास्ट ईयर के CUTOFF के साथ इस बार का CUTOFF को मैच मत करना। लास्ट ईयर के जितने भी CUTOFF थे उन, उनसे मतलब उससे इस बार का जो CUTOFF है वो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं पहले से, वो बहुत कम होने वाला है, क्योंकि इस बार इंग्लिश नहीं है। इस बार जो भी CUTOFF बनाए वो सिर्फ और सिर्फ आपके जो रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट है उसी के बेसिस पे बनाए। तो इस बार का CUTOFF जो है वो काफ़ी नीचे जा सकता है क्योंकि इस बार इंग्लिश नहीं है। तो लास्ट ईयर के साथ इस बार का CUTOFF को आप लोग मैच मत करना। बस ये चेकआउट कर सकते हो कि लास्ट ईयर के जो भी स्टूडेंट है उनके रिस्पेक्टिव जो मेन सब्जेक्ट है उसमें उनका मार्क कितना मिला है, ठीक है। मतलब पकड़ लो कि किसी एक स्टूडेंट का एडमिशन हो चुका है ASSAM UNIVERSITY में, तो आप उसको पूछ रहे हो कि आपका लास्ट ईयर मार्क कितना था सीयूईटी में, तो आप ये पूछो कि आपका लास्ट ईयर में सीयूईटी में आपका मेन सब्जेक्ट में मार्क कितना था, तो मेन सब्जेक्ट का जो मार्क है उसी को कंसिडर किया जाएगा इस बार। इसलिए ये बेहतर रहेगा कि आप सिर्फ मेन सब्जेक्ट का मार्क ही उसको पूछो, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है आपका, is ADMISSION WITHOUT CUET possible, ठीक है, is ADMISSION WITHOUT CUET possible, ये बहुत ही एक कॉमन क्वेश्चन है सभी के बीच में, मतलब जितने भी स्टूडेंट है लगभग 50% स्टूडेंट्स का मेरे पास डाउट आया था कि हम लोगों ने सीयूईटी एग्जाम नहीं दिया है तो क्या हम इस बार एडमिशन ले सकते हैं? तो जी हाँ, आप एडमिशन ले सकते हो, लेकिन इसमें दो क्राइटेरिया आपको मैच करना होगा। क्राइटेरिया ये है कि आपको अपना जो डिग्री है वो पास कर लेना चाहिए, कोई भी बैक नहीं रहना चाहिए। आपके पास डिग्री का सिक्स सेमेस्टर का और फाइनल सेमेस्टर का जो एडमिट कार्ड, सॉरी फाइनल का जो ग्रेड कार्ड होता है वो आपके पास होना चाहिए। साथ ही साथ और एक चीज़ होना चाहिए, वो है कि आपको स्पॉट एडमिशन पे आपका जो डिपार्टमेंट है उसमें सीट बचा रहना चाहिए। अगर स्पॉट एडमिशन के टाइम पे अगर आपके डिपार्टमेंट में, जिस डिपार्टमेंट में आप अप्लाई करना चाहते हो या फिर आगे जाके करोगे, उस डिपार्टमेंट में अगर आपका सीट बचता है तो आपका जो, अ, डिग्री के मार्क्स है उसके बेसिस में आपको चांस दिया जाएगा आगे जाके। लेकिन इसमें क्या है, आपको डिग्री पास करना चाहिए, कोई भी बैक नहीं रहना चाहिए, fully appeared and, uh, fully, uh, passed exam, and उसके बाद आपका जो डिपार्टमेंट है उसमें सीट बचा रहना चाहिए। अगर सीट बचा रहता है तो स्पॉट एडमिशन के दिन ये मतलब, uh, नोटिस पहले से दिया जाएगा स्पॉट का, उसमें ये बताया जाएगा कि आप आ सकते हो, ठीक है। तो आने के बाद आपका जो है वो एडमिशन, uh, दिया जाएगा on the basis of purely merit basis पे ही होगा वो, वो भी, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस। अभी जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है सिलेक्शन प्रोसेस, मतलब कैसे सिलेक्शन होगा। तो पहले आपका MERIT LIST निकलेगा, आपने अप्लाई कर लिया है, करने के बाद आपने फ़ी पेमेंट कर लिया है, करने के बाद आपने जो अपना जो डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, जो भी फाइनल ग्रेड कार्ड वो आपने सबमिट कर दिया है। उसके बाद अभी आपका क्या होगा, पहले आपका MERIT LIST निकलेगा। MERIT LIST पे अगर आपका नाम आ चुका है, अगर आप देखते हो कि MERIT LIST पे आपका नाम आ चुका है, तो आप तुरंत जाके अपना लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड देके आप लॉगिन करोगे अपने अकाउंट पे। ASSAM UNIVERSITY स्टूडेंट लॉगिन जहाँ पे जाके करना होता है, एप्लीकेंट लॉगिन, उधर पे जाके लॉगिन करोगे। लॉगिन करने के बाद देखोगे आपके उधर पे एक पेमेंट ऑप्शन आ चुका है। अगर आपका नाम MERIT LIST पे है तो आपका उधर पे पेमेंट ऑप्शन आएगा ही आएगा, ठीक है, पक्का आएगा। तो पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा। पेमेंट ऑप्शन आने के बाद आपको क्या करना है, उधर पे ऑनलाइन पेमेंट कर लेना है। ऑनलाइन पेमेंट करने के बाद आपको उधर पे एक पेमेंट रिसिप्ट मिलेगा, ठीक है, और एक, अ, फॉर्म भी मिलेगा। तो वो दोनों चीज़ें आपके पास रखना है आपके पास। उसके बाद एक डेट दिया जाएगा, मतलब, अ, जैसे कि आज सिलेक्शन का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, उसके बाद जैसे ही आपका पहला क्लास होगा तो पहले क्लास के दिन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी उधर पे हो जाएगा यूनिवर्सिटी में। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा फॉर्म जैसे कि आपका, अ, ब्लड रिपोर्ट, ब्लड ग्रुप क्या है, उसके बाद आपका एंटी रेगिंग सेल एक फॉर्म फिलअप करना होता है वो करना होगा, उसके बाद आपका फिटनेस कार्ड, फिटनेस रिपोर्ट वो भी देना होता है यूनिवर्सिटी को, वो देना होगा। उसके बाद ये सब चीज़ें अगर सही, सही से आपका हो गया तो उसके बाद आपका एडमिशन प्रोसेस इस बार के लिए कंप्लीट हो जाता है and you are done with the admission process. आपका क्लास अच्छे से शुरू हो जाएगा तब से, ठीक है। तो पहले से एक चीज़ बताने बना के रखना, वो है कि आपका ब्लड रिपोर्ट, ठीक है, मतलब आपका कौन सा ब्लड ग्रुप है वो निकाल के रखना, मतलब ऐसे ही बोलने से नहीं होगा, दिखाना होगा प्रूफ। उसके बाद आपका जो fitness report, fitness fitness test का एक रिपोर्ट है वो निकाल के रखना, वो इस बार लगा था, अ, यूजी के टाइम पे, तो आपका पीजी के टाइम पे भी लग सकता है, ठीक है, वो भी पहले से निकाल के रख देना। और साथ ही साथ आपका जो है आपका वो वाला एंटी रैगिंग वाला, वो जो बाद में देंगे, वो अभी नहीं करना है कुछ भी, तो एंटी रैगिंग वाला देंगे तो वो आपको करना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें था सिलेक्शन प्रोसेस को लेके। अभी सिलेक्शन उसके बाद होगा, आपके साथ मेरा मुलाकात भी होगा, हो सकता है अगर मेरा सिलेक्शन हो जाए केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में तो we will soon meet. And सब मिला के एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि किसी ने अब अगर अभी तक हमारा व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार व्हाट्सएप ग्रुप को हमारा ज्वाइन कर लो, आ, नीचे लिंक है उसको ज्वाइन कर लो, सब इन्फॉर्मेशन उधर पर दे दिया जाएगा, ठीक है। Thank you. और एक चीज़ last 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 thank you नहीं, hostel fees, course fees, number of seats, ये सब जानने के लिए आप क्या करना, हमारा उन्नति क्लासेस का एक ऐप है जिसका लिंक नीचे दिया हुआ है, उसको एक बार डाउनलोड कर लेना। उधर पे हमारा जो ASSAM UNIVERSITY है उसका प्रोस्पेक्टस अवेलेबल हो चुका है, वो जाके उधर पे आप देख लेना, ठीक है।